इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लाप्टाप और कम्प्यूटर में पास्वर्ड लगा सकते हैं तो देखते रिये इस वीडियो को तमश्कार मैं मनुज सारू आपका स्वागत करता हूँ टेक्नलोजी के आंचाल में यहाँ पर आप कम्प्यूटर, मोबाइल तथा इंटरनेट से संबंदित वीडियो देख तथा उन्हें सीख सकते हैं अपनी मात्र भासा हिंदी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं कम्प्यूटर और लैप्टॉप दोनों में पास्वर्ट लगाने का तरीका सेम है यदि आपके लैप्टॉप या पी कम्प्यूटर में माइक्रोफ विंडोज इंस्टॉल हो जैसे कि विंडो 7 या फिर विंडो 8 या फिर विंडो 10 या आने वाला कोई सा भी वर्जन हो अगर यह आपके लैप्टॉप या कम्प्यूटर में इंस्टॉल है तो आप एजली पास्वर्ट सेट अप कर सकते हैं तो चलिया यह देखते हैं कैसे सबसे पहले आपको विंडो का बटन प्रेस करके सर्च करना है कंट्रोल उसके बाद आपको यहां पर एक कंट्रोल पैनल दिखाए देगा उस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करते ही यह कंट्रोल पैनल का ओप्शन खुल जाएगा यदि आप अब यह सर्च नहीं कर पा रहे है तो आप simply window का button प्लस R प्रेस करके यहाँ पर type कर सकते है control और enter click mark के control panel open कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक option दिखाई देगा user account and family safety उस पर click करें उसके बाद आपको यहाँ पर user account पर click करना है अब यहाँ पर देख सकते हैं मेरा यह account है manosaru local account administrator इस पर password नहीं लगा हुआ है तो यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा manage another account उस पर आपको click करना है उसके बाद जैसे आप click करते हैं यहाँ पर आपको आपके laptop में या computer में जितने भी accounts create करें गये हैं वो show कर जाएगा जैसे कि मेरा manosaru एक account है यदि आपने account नहीं बनाया या user id नहीं करा तो आप यहाँ से add कर सकते हैं add a new user in your pc setting तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ मेरे यह वाले account पे password setup करके तो इस पर आपको double click करना है जैसे आप click करते हैं तो यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा create a password का उस पर click करना है जैसे आप click करते हैं उसके बाद यह आपसे पूछेगा new password के लिए जो आप password enter करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपना password enter कर लीजिए उसके बाद आपको दुबारा वही password enter करना है confirm के लिए उसके बाद तीसरा option है type of password hint यदि आप अपना कोई password hint डालना चाहते हैं बाद आगर भूल जाते हैं तो hint से आप पता कर सकते हैं तो यहाँ पर आप अपना password hint डाल सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसे blank भी छोड़ सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक create password का option डिखाए देगा उस पर आपको क्लिक करना है जैसे आप create password पर क्लिक करते हैं तो आपके laptop या फिर computer में password create हो जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका मतलब है कि आपके laptop या फिर computer में password लग चुका है तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही जिए आपको यूट्यूब वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा या फिर इस वीडियो से लिटेट आप कुछ भी डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं आपको 24 आवर कंदर रिप्लाइ देंगे आप अपरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं सब्सक्राइब पूटन पर क्लिक करके और नए वीडियो अप्लोड होने पर इनकी चला सकते हैं तो यह हैं हमारे कुछ और वीडियो जिने आप देख सकते हैं तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए टेकनोलोजी ग्यान ग्यान गुट बाए